यह अनस्टाप वोलुस नमसे सब्सक्राइब को कैसे हो सारे बढ़िया मैं बहुत बढ़िया सो फिर आज हम लोग आये हैं देखने कि बेस्ट वैली फोर मनी जो स्कूटर से तो पूरा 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 लिस्ट दिखाने वाला हो आज आज जो भी रहेगा स्पेसिकेशन फीच स्कूटर आपने लिस्टिंग का पहला स्कूटर होने वाला है इंडिया का मनपसिन जा स्कूटर यह रहने वाला है होंडा एक्टिवा 6G110 इंजन पर आ जाते हैं इसमें हमें मिलता है 109.5 cc फैन कूल 4-stroke si इंजन मैक्स पाउर प्रोडिस करता है 7.79 PS8 8000 rpm टॉर्क प्रोड 5-2-5-0 rpm ओविएसली F-I इंजन के साथ यह आता है इसमें हमें सेल्फ स्टार्ट और किक्स्टार्ट दोनों मिल जाते हैं फ्रंट प्रोफाइल की बात किया जाए तो हमें मिलता है स्टाइलिस्चा दिखने वाला हेड लाइड और यह रहने वाला है फुल-on LED इंडिकेटर इसमें मिलता है बल्ब्स के और टेल भी हमें मिल जाता है बल्ब्स के ही टाइर्स पर आ जाते है टाइर्स हमें मिलता है फ्रंट में 90 by 90 12-inch और रेर में हमें मिलता है 90 by 90 10-inch और यह रहने वाला है ट्यूबलेस टायर्स सस्पेंशन की बात किया जाए तो सस्पेंशन हमें मि मिलता है त्री स्टेप एजिस्टेबल स्प्रिंग लोड़ेड हाइड्रॉलिक शॉक अब्जर्बर्स इसमें टैंक कैपैसिटी की बात करू टैंक कैपैसिटी आमें मिलता है 5.3 लीटर कंसोल पे आ जाते हैं कंसोल हमें मिलता है एनलोग बेसिक फीचर जो भी रहता है राइडर के लिए जो भी चाहिए रहता है वो हमें मिल जाता है प्राइजिंग की बात किया जाए तो 85,000 ओन रोड मुंबई हमें ये वाला स्कूटर पढ़ जाता है अपने लिस्टिंग का सेकंड स्कूटर होने वाला है माइलेज किंग और रेट्रो लुकिंग किंग ये रहने वाला है सुजुगी एक्सेस 125 इंजन की स्पेसिफिकेशन पे आ जाते हैं इसमें हमें मिलता है 124 cc 4-stroke सिंगल सिलिंडर एर कूल इंजन max power produce करता है 8.7 PS at 675 0 RPM और max power produce करता है 10 NM at 5500 RPM ओवियसली ये रहेगा FI के साथ इसमें हमें मिलता है kick start और self start front profile में हमें मिलता है LED headlights और indicators tail lights सब हमें मिलता है bulb setup tires पर आ जाते है tires हमें मिलता है front में 90 by 90 12 inches और rare में हमें मिलता है 90 by 110 inches और ये रहने वाला है absolutely tubeless tires suspension हमें मिल जाता है front में telescopic और rare में हमें मिलता है swing arm suspension disc or drum दोनों को option इसमें देखने को मिल जाता है इसकी tank capacity की बात करूं तो tank capacity हमें मिलता है 5 liter का tank और अच्छा कासा mileage 45 plus ये अराम से दे देगा console हमें analog plus digital दोनों मिल जाता है bluetooth के variant में full on digital console हमें मिल जाता है pricing इसका होने वाला है 94,000 on road Mumbai पर ये बात याद रखो कि अलग-अलग variants का अलग-अलग prices देखने को मिल जाते है अपने लिस्टिंग का तीसरा scooter होने वाला है Yamaha fascino 125 hybrid engine की बात किया जाए तो 125cc air-cooled four stroke SOHC two valve engine में मिल जाता है power produce करता है 8.2 PS at 6,500 rpm और max store produce करता है 10.3 anam at 5,000 rpm ये रहेगा FI engine और इसमें हमें मिलता है दोनों kickstart और self-start front profile में हमें मिलता है LED head light और indicators हमें मिलते है pulp के और tail head हमें मिलने वाला है LED टायर्स पे आये तो front में हमें मिलता है 90 by 90 12 inches और rare में हमें मिलता है 110 by 90 10 inches ये रहने वाला है absolutely tubeless tires ये आते हैं alloy wheels के साथ इसमें आमें मिलता है disc front में 190 mm का और ये आमें मिल जाता है UBS system के साथ suspension की बात किया जाए तो front में मिलता है telescopic और rare में मिलता है unit swing suspension tank capacity की बात कर तो tank capacity आमें मिलता है 5.2 liter और mileage expect कर सकते हो 40 plus का console पे आ जाते है console में हमें मिलता है pull on digital console ये आ जाता है bluetooth connectivity के साथ जो भी basic information रहेगा वो दे देता है इसमें smart motor generator system quick engine automatic stop and start system देखने को मिल जाता है pricing की बात किया जाए तो 92,500 और मुंबाई हमें ये वाला scooter पढ़ जाता है अपना 4 scooter एक sporty nature riding वालों को बहुत पसंद आने वाला है और ये रेने वाला है TVS and torque race XP edition engine हमें मिलता है 124.8 cc single cylinder 4 stroke SI air cool fuel injected engine max power produce करता है 10.2 PS at 7,000 rpm और torque produce करता है 10.8 Nm at 5,500 rpm ये आता है self or kickstart के साथ front profile की बात करतो all LED setup हमें मिल जाता है और indicators आगे पीछे bulb के मिल जाते है और tail light जो रहेगा LED रहने वाला है tires हमें मिलता है 100 by 80 12 inches और rare में हमें मिलता है 110 by 80 12 inches ये रहने वाला है absolutely tubeless tires और ये आते है alloy wheels के साथ front में हमें मिलता है 220 mm का disc brake और rare में हमें मिलता है drum setup tank capacity इसमें मिल जाता है 5.8 liter और mileage आपको 40 के आसपस निकाल के दे देगा console हमें मिलता है fully digital और इसमें जो भी basic info रहेगा मिल जाता है इसमें Bluetooth connectivity riding modes more power देखने मिल जाता है ये सब unique features इस scooter को एक add-on दे देते हैं pricing पे आ जाते है 1,7,000 onward मुंबई हमें ये वाला scooter पढ़ जाता है अपने listing में final scooter रहने वाला है new launch TVA Jupiter 125 इसकी engine की specifications की बात करता हूँ हमें मिलता है 124.8 cc single cinder basic compliant engine max power produce करता है 8.4 bhp at 6,500 rpm और torque produce करता है 10.5 nm at 4,500 rpm front profile की बात करो headlight हमें मिल जाता है LED setup और जो भी indicators रहेंगे bulb के ही setup रहेंगे और इसमें tail light भी हमें इसमें bulb के ही देखने को मिल जाता है tires की बात किया जाए तो 90 by 90, 12 inches front और back में same size हमें मिल जाते हैं और ये रेने वाले है tubeless tires आते हैं alloy wheels के साथ brakes की बात करो 220 mm का disc का में front में मिल जाता है rare में हमें मिल जाता है drum setup suspension की बात करो तो front में हमें मिलता है telescopic hydraulic suspension और rare में हमें मिलता है monoshocks, inverted, gas fill shocks हमें मिल जाता है with 3 step adjustable इसकी में storage की बात करो 33 liter का इसमें storage मिल जाता है और tank capacity की बात करो तो 5 लिटर का tank capacity मिल जाता है और आराम से आपको 45 प्लेस का हमें mileage दे देगा कंसोल की बात किया जाए तो इसमें हमें मिलता है अनलोक प्लेस डिजिटल मीटर ये इसका add-on feature रहने वाला है इसमें हमें मिल जाता है instant fuel economy जो भी basic information रहेगा ये कंसोल आपको दे देगा इसकी pricing की बात कर तो 1,5,000 on-road Mumbai हमें पढ़ जाता है और इसमें अलग-अलग variants भी रहते हैं ये आपको note करना पड़ेगा disc variant आता है base variant आता है disc with mac wheel आता है so prices vary हो सकते है so friends आपको ये top 5 scooter जो है value for money आपको कैसे लगे I hope आपको पसंद आया रहेगा if you guys like this video please do like share comment and subscribe to my youtube channel be unstoppable peace